Hello guys welcome to my channel Wenzu world और मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ Wenzu FF my sugar daddy और हाँ गाइस ये एफ एटीन प्लस है। तो अगर आप मेच्योर नहीं हो या फिर आपको ऐसे कंटेंट पसंद नहीं है तो प्लीज़ स्किप कर दो और कान में ईयरफोन लगाना मत भूलना, नहीं तो आगे कुछ उल्टा सुल्टा सुनने को मिल जाएगा और आपको कोई और सुन लिया ये सुनते हुए देन बहुत पिटाई होनी है। तो आप कान में ईयरफोन लगा लीजिए और हम कहानी स्टार्ट करते हैं बिना किसी बकवास के। आप जैसे जानते हैं कि अपना Zhou zishu आया था अपने wen kiexng को प्रपोज करने के लिए, बट wen kiexng ने बहुत सुना दिया होता है Zhou zishu को और अपना Zhou zishu बेचारा भी चुपचाप खड़ा था। wen kiexng कहता है भाई तो अभी तक जा क्यों नहीं रहा है, पिट के मानेगा क्या? अब Zhou zishu नर्वस हो जाता है और अपने पीछे से फूल निकालता है और wen kiexng को दे देता है और कहता है आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मुझे एक्सेप्ट कर लो, मैं तुम्हें कभी छोड़ के नहीं जाऊँगा, तुम्हें हमेशा बहुत खुश रखूँगा, तुम्हारी सारी फरमाइशें पूरी करूँगा, तुम्हारे लिए चांद तारे नहीं तोड़ सकता, बट जो तुम मांगोगे वो दूंगा, भले वो मेरी जान भी क्यों ना हो। अब Zhou zishu ने जिस स्पीड से बोला होता है ना, ये देख के तीनों हैरान थे, बट अपने Zhou zishu ने wen kiexng को फूल दे दिया है, ये देख के हैन हिंग बहुत खुश था पीछे से। वो कहता है हाँ फाइनली फूल तो दिया। wen kiexng तो बहुत सीरियस हो जाता है पहले, फिर वो हंसता और कहता है <laughs> इंजन रोक ले बेटे, रोक ले, धीरे बोल लेता, कौन सा मैं भागने वाला था, मतलब तू वेटेड नहीं है, तू मुझे प्रपोज करने आया है। अपना Zhou zishu क्यूट वाला फेस बनाता है और कहता है हम्म। wen kiexng बोलता है चल ये बता काम क्या करता है तू? अपना Zhou zishu बोलता है वो जेड जेड क्लोथिंग, इतना ही बोलता है। फिर Zhou zishu रुक जाता है क्योंकि उसको हैनिंग ने बोला था कि ये नहीं बताना है कि तुम अमीर हो, इसलिए Zhou zishu रुक जाता है। तो wen kiexng बोलता है जेड जेड क्लोथिंग क्या? अपना wen kiexng बोलता है तू जेड जेड क्लोथिंग का मालिक है क्या? अपना Zhou zishu नाम में सर हिलाता है और कहता है नहीं नहीं मैं तो वहाँ पे काम करता हूँ। अपना वैन बोलता है अच्छा तो अब ये बता कमाता कितना है तू? अपना Zhou zishu क्यूट वाली फेस बनाता और बोलता है ज़्यादा नहीं बस एक लाख। अपने Zhou zishu को एक लाख कम ही लगता है। अपना wen kiexng बोलता है वाह तुझे एक लाख ज़्यादा नहीं लग रहा। अपना Zhou zishu सोचता है कि हाँ यार एक लाख ज़्यादा बोल दिया मैंने। अपना wen kiexng थोड़ा सा खांसता और कहता है <clears throat> क्या तेरे अब बॉस के साथ चक्कर तो नहीं है ना जो तुझे एक लाख दे रहा है? बता दे मुझे, अगर चक्कर भी होगा तो चल जाएगा मेरा। अपना Zhou zishu नाम है शरीर लाने लगता है और कहता है नहीं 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 बिल्कुल नहीं, चक्कर वक्कर क्या बातें कर रहे हो तुम, मैं तो शुद्ध सिंगल हूँ, आज तक एक भी गर्लफ्रेंड नहीं बनाई, ना ही बॉयफ्रेंड बनाया है मैंने, फर्स्ट टाइम तुम्हें ही प्रपोज कर रहा हूँ। अपना वैन हंसता और कहता है वैसे तो है बड़ा क्यूट। नहीं नहीं आज तक मैंने कोई बॉयफ्रेंड नहीं बनाया, पहले तुम ही हो, बहुत क्यूट बोल रहा है वैसे तो। अभी अपने इस FF में wen kiexng छोटा है बट क्यूट वाली हरकतें अपना Zhou zishu करता है। wen kiexng फिर कहता है अच्छा सच बता कमाता कितना है? अपना Zhou zishu बोलता है पचास हजार। पचास हजार सुन के wen kiexng का चेहरा अजीब हो जाता है और कहता है तेरी एज कितनी है वैसे? अपना Zhou zishu थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है। तो wen kiexng कहता है अरे बताना एज कितनी है, लड़की है क्या जो छुपा रहा है? अपना Zhou zishu बोलता है थर्टी फाइव। अपना वैन हंसता है और कहता है नहीं चलेगा, एक तो तू बुढ़ा है, ऊपर से तू कमाता भी नहीं है, अगर ये होता ना एक तो इनकम ऊपर से दिन कम तब चल भी जाता, यार तेरे तो दिन कम भी नहीं है उतने और इनकम भी नहीं है, नहीं चलेगा, माफ़ करना। और ये कहते ही wen kiexng अपनी कुर्सी से उठ जाता है, अपने दोस्तों से कहता है तुम लोग कॉफ़ी पी के आ जाना, मुझे कुछ काम है। और ये कह के जाने लगता है। अपना Zhou zishu कहता है अरे यार मैं अपना दिन कम कर दूंगा। wen कहता है बट इनकम तो नहीं है ना तेरे, दिन कम तो हो जाएंगे बट इनकम नहीं होंगे। और ये कह के अपना wen kiexng जाने लगता है और Zhou zishu भी wen को रोकता नहीं और काफ़ी उदास हो जाता है। अपना फई सीट से उठता है, Zhou zishu के शरीर पे हाथ रखता है और कहता है अरे यार तू उसका पीछा छोड़ दे, वो ऐसा ही है, तुझे नहीं मिलेगा। और ये कहते ही फई लवलेस को बोलता है चल हम भी चलते हैं, कॉफ़ी घर पे बना के पी लेंगे। लवलेस कहता है ठीक है। फिर फई और लवलेस भी चले जाते हैं। उन दोनों के जाते ही हैनिंग वहाँ पे आ जाता है और कहता है क्या हुआ जाओ सर, उसने मना कर दिया क्या? अपना Zhou zishu बहुत उदास हो जाता है और वो कहता है हैनिंग ये इनकम और दिन कम, इसका मतलब क्या है? हैनिंग को समझ में नहीं आता इसलिए वो करता है हैं। अब कहानी wen kiexng पे शिफ्ट होती है जो फई और लवलेस के पास बैठा हुआ था। लवलेस कहता है फिर अपने wen kiexng से, यार जो कॉफ़ी शॉप में लड़का आया था वो कितना क्यूट था ना, कितने क्यूट तरीके से बातें कर रहा था, उसका बच्चों वाला चेहरा लग ही नहीं रहा था 35 का है, मैं तो सोचा कि वो तुझसे भी छोटा है। अपना wen kiexng स्माइल करता है और कहता है हाँ क्यूट तो था वो बहुत। और ऐसे लोग ना पार्टनर मटेरियल होते हैं, टाइम पास मटेरियल नहीं। और मुझे टाइम पास के लिए कोई चाहिए जो मेरे पे खर्चे करे, मुझे पैसा दे, और मुझे तो बस अपने बॉयफ्रेंड को चलाना है ये दिखा के कि मेरे पास एक अमीर बॉयफ्रेंड है। अपना फई कहता है यार तू ये sugar daddy वाला तमाशा बंद नहीं कर सकता क्या? अपना wen बोलता है नहीं यार ये sugar daddy वाला ही तमाशा अच्छा है, प्यार व्यार नहीं चाहिए, बस sugar daddy चाहिए। अब कहानी सिर्फ Zhou zishu पे होती है जो अपने बेड पे ना अजीब सा बैठा हुआ था बहुत उदास होके, और उसके पास हैनिंग खड़ा था। अपना Zhou zishu तो एक ही बात बार बार रिपीट कर रहा होता है, इनकम दिन कम, इनकम दिन कम। अपना हैनिंग बोलता है सर ये क्या लगा रखा है, इनकम दिन कम, इनकम दिन कम, शांत हो जाइए ना। अपना Zhou zishu बोलता है मेरी तो प्रेम की नैया चलने से पहले ही डूब गई। हैनिंग बोलता है ऐसी बात थोड़ा है सर, आप उसे कल भी प्रपोज कीजिए, कुछ महीने तक तो उसे प्रपोज कीजिए। अपना जाओ अजीब सा हंसता और कहता है हाँ, आज जितना उसने मुझे बोला है ना, पता नहीं मैं उसे और प्रपोज करूंगा तो क्या क्या सुनने को मिलेगा। पेड़ मार के टकला कर देगा, सातों पुश्ते टकली पैदा होगी, छाती पे मत बैठ, निकल भाई। बहुत ही अजीबोगरीब बोला है उसने मुझे। अपना हैनिंग बोलता है अरे सर ऐसे लोग सच्ची में अच्छे होते हैं जो ऊपर से ही कड़वे होते हैं, अगर वो आपसे प्यार करेंगे ना तो बहुत अच्छे से करेंगे, आप जाके उसे प्रपोज तो कीजिए। Zhou zishu कहता है कर दिया है मैंने। हैनिंग कहता है वापस कोशिश कीजिए। जाओ कहता है अभी मत नहीं है, उसे दूर से ही देख लूंगा। अपना हैनिंग कहता है हाँ आप उसे दूर से देखिए और कोई उसे पास में लेके गले लगाएगा। अपना जाओ कहता है अरे यार मेरे सामने इसको गले लगाने की बात मत कर, मुझे गुस्सा आ रहा है ये सुन के कि कोई उसे छुएगा। हैनिंग कहता है तभी तो आप उसे बाहों में जकड़ लीजिए ताकि कोई उसे छू ही ना पाए। अपना Zhou zishu कुछ नहीं कहता है और उदास ही रहता है। हैनिंग कहता है पता है मेरा एक दोस्त था, जिसने ना तीन महीने तक एक लड़की को प्रपोज किया, तब जाके उसने माना। और आप तो एक बार में ही हार मान रहे हैं। एक बार और ट्राई कीजिए, प्यार करने वाले की कभी हार नहीं होती। पर फिर है आपको किस बात की टेंशन थी कि वो आपको अंकल बोलेगा, एज से आपको बोलेगा कि आप एज में ज़्यादा हो इसलिए वो मना करेगा। उसने एज की बिल्कुल भी जिक्र की। जाओ कहता है नहीं बोला। फिर कहता है यही तो wen kiexng को कोई एज से मतलब ही नहीं है, तो थोड़ी और कोशिश करो, उसके दिल में जगह बनाओ, फिर वो आपको हाँ जरूर करेगा। फिर अपना Zhou zishu थोड़ा सा मोटिवेट हो जाता है और कहता है हाँ अब जब तक वो मुझे हाँ नहीं कहेगा ना, या फिर मुझे गाली दे के भगा नहीं देगा, तब तक मैं उसे प्रपोज करता रहूँगा। हैनिंग कहता है ये हुई ना अच्छी बात। और ये कहते ही Zhou zishu को ना ऐसे पंच मारता है। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे अपना wen kiexng कॉलेज के अंदर जा रहा होता है। तभी कॉलेज के गेट के सामने अपना Zhou zishu खड़ा रहता है फूल लेके। wen Zhou zishu को देख के थोड़ा सा तो स्माइल करता है, बट वो अपना स्माइल रोक लेता है और कॉलेज के अंदर जाने लगता है। तभी अपना Zhou zishu wen के सामने आके खड़ा हो जाता है और रोज देता और कहता है मैं सच्ची में तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें खुश रखूंगा यार, तुम जो चाहोगे मैं वो दूंगा, प्लीज़ मुझे एक्सेप्ट कर लो, मुझे अपना बॉयफ्रेंड बना लो। अपना Zhou zishu उस रोज को देखता है और उठाता है और डस्टबिन में फेंक देता है और कहता है आइंदा से अपना चेहरा मत दिखाना। और ये कहते ही अंदर चला जाता है। अपना हैनिंग ये दूर खड़ा होकर देख रहा होता है। हैनिंग अपने सर पे हाथ रखता है और कहता है हाँ ही wen kiexng कितना नक चढ़ा है यार। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे Zhou zishu वैसे ही रोज ले खड़ा था। wen kiexng आज भी उसका रोज फेंक देता है और अंदर चला जाता है। अब ऐसे पाँच दिन तक हो गया होता है। wen kiexng मतलब अपना Zhou zishu रोजाना wen kiexng के लिए फूल लाता है और wen kiexng फेंक देता है और उसे एक्सेप्ट करता ही नहीं है। अपना wen kiexng को दिखाया जाता है अब जो कमरे में बैठा हुआ था उसके पास लवलेस आता है और जो कहता है वाह यार वो कॉफ़ी वाला लड़का तो तेरे पीछे ही पड़ गया है, आज सात दिन हो गए हैं ना कम से कम, वो रोजाना तेरे लिए फूल लेके खड़ा रहता है। wen kiexng स्माइल करता है और कहता है हम्म ये तो है, बट वो समझ नहीं रहा है कि मैं उसका हो ही नहीं सकता। यार मुझे अमीर चाहिए, पचास हजार से मेरा क्या होगा, मैं तो आईफोन भी नहीं खरीद पाऊंगा अच्छा वाला। तभी वहाँ पे फई आता है और कहता है हे आज पता है मेरे पास क्या आया है। wen kiexng कहता है हाँ क्या आ गया। फई कहता है मेरे पास आज न्यू पोन आया है, कौन कौन देखेगा। wen kiexng सबसे पहले अपना हाथ खड़ा करता है और कहता है मैं देखूंगा, यार वाइल्ड तो है ना वो। अब ये कहता है अरे बहुत वाइल्ड है तो देख तो सही। अपना wen kiexng फिर कहता है हम्म, ठीक है। अब वो तीनों ना वापस से पोन देखने लग जाते हैं। अब अपने Zhou zishu को दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में बैठा रहता है और सोच रहा होता है यार क्या करूँ जो wen kiexng मान जाए, वो मान क्यों नहीं रहा है, इतनी क्या कमी है मेरे अंदर, ठीक तो हूँ मैं, अगर उससे एज से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है तो मेरे में क्या कमी है। अपना Zhou zishu अपने आप से ही बातें कर रहा होता है और कुछ ना कुछ बोल रहा होता है और अपना बेचारा हैनिंग जाओ तो सुन रहा होता है। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे अपना wen kiexng कॉलेज जाने के लिए तैयार हो जाता है। लवलेस wen kiexng से पूछता है आ तुझे क्या लगता है आज भी तेरा आशिक कॉलेज के बाहर खड़ा रहेगा क्या। wen kiexng स्माइल करता है और कहता है हम्म, मुझे नहीं पता, पर मुझे लगता तो है कि वो आज भी बेवकूफ़ों की तरह खड़ा रहेगा। लवलेस कहता है, यार मज़े ही है तेरे, कितना प्यार करने वाला लड़का मिला है। wen kiexng कहता है, सब नाटक है, दिखावा कर रहा है वो। और ये कहते ही wen kiexng वहाँ से चला जाता है। अब wen kiexng जब अपने कॉलेज के गेट के पास देखता है ना, तब आज Zhou zishu वहाँ पे खड़ा नहीं था और ये बात wen kiexng को अच्छा नहीं लगता। wen kiexng मन में ही कहता है, हो गया उसका नाटक खत्म, मुझे पता था कोई भी ये ज़्यादा दिन तक टॉलरेट नहीं कर सकता है। अब wen kiexng कॉलेज के अंदर जाने ही वाला रहता है, तभी उसको एक आवाज़ सुनाई देती है जो कहती है, हे एक मिनट रुको। और जब wen kiexng उस आवाज़ की तरफ देखता है तो देखता है कि Zhou zishu भागते भागते उसके पास आ रहा है। अब Zhou zishu फटाफट उसके पास आता है और वो बहुत हाँफ रहा होता है क्योंकि वो भाग भाग के आया होता है और wen kiexng Zhou zishu को ही देख रहा होता है। अब अपना Zhou zishu wen kiexng को फूल देता है और कहता है, I love you so much, तुम मुझे प्लीज़ एक्सेप्ट कर लो, मेरा एक ही लाइन है, मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा, जो तुम चाहोगे वो मैं तुम्हें दूंगा, तुम्हें कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा, कभी भी चीट नहीं करूंगा तुम्हारे साथ। अब wen kiexng ना वो फूल वापस ले लेता है और उस फूल को ही देख रहा होता है। फिर wen kiexng की नज़र Zhou zishu के पैर पे पड़ती है जहाँ से ना हल्का सा खून निकल रहा होता है। wen kiexng Zhao के पाँव को देख के बोलता है, ये कट कैसे लगा है, खून कैसे निकल रहा है। Zhou zishu अपने पाँव के खून को देखता है और वो कहता है, आ ये, ये तो मैं भाग भाग के आ रहा था ना तो थोड़ा सा चोट लग गया, कोई बड़ी बात नहीं है। अब wen kiexng को ना Zhao की खून देख के अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वो कहता है, देख यार मैं तुझे सिंपल सा ही कह रहा हूँ, मैं ये प्यार व्यार पे विश्वास नहीं करता, मुझे तो बस एक sugar daddy चाहिए, तो तू मेरा जितने जल्दी पीछा छोड़ देगा उतना सही रहेगा, नहीं तो तुझे ही हर्ट होगा, मेरा कुछ नहीं होने वाला। wen kiexng अब जेब से रुमाल निकालता है, Zhou zishu को दे देता है और कहता है पाँव में बांध लेना, और वो फूल फेंक के अंदर चला जाता है। अपना Zhou zishu तो सोचने लगता है कि हाँ sugar daddy, ये sugar daddy क्या होता है। अभी जो अपना Zhou zishu है ना उसको नहीं पता कि sugar daddy होता क्या है। अभी कहानी शिफ्ट अपने Zhou zishu के ऑफिस में होती है जहाँ पे अपना Zhou zishu बैठा हुआ था और उसके हाथ में रुमाल था। Zhou zishu हैनिंग से बोलता है, हैनिंग ये sugar daddy क्या होता है? हैनिंग बोलता है, हाँ अचानक से आप sugar daddy के बारे में क्यों पूछ रहे हैं? Zhao ये नहीं बोलता कि wen kiexng ने बोला है कि उसे sugar daddy चाहिए। Zhao बोलता है बस ऐसे ही ये वर्ड मुझे सुनने को मिल गया। हैनिंग बोलता है सबकी बहुत अलग-अलग नज़रिए होते हैं इसको लेके, कोई लोग कहते हैं sugar daddy एक डील जैसा होता है जो दो पर्सन करते हैं। अपना Zhou zishu बोलता है डील कैसी डील? हैनिंग बोलता है शायद आपको ये सुनने में अच्छा ना लगे पर डील कुछ ऐसी होती है कि एक पर्सन दूसरे पर्सन को बहुत सारा पैसा देगा और दूसरा पर्सन उसकी physical need पूरी करेगा। अगर रफ वर्ड में बोलूँ तो sugar daddy बिस्तर गर्म करने के लिए होते हैं। ये सुन के Zhao को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और कहता है छी ये कैसी बात है बिस्तर गर्म करने वाली। हैनिंग बोलता है मैंने पहले ही कहा था कि अच्छा नहीं लगेगा, वैसे आपने ही पूछा है ना तब आप मेरे पे गुस्सा नहीं कर सकते। Zhou zishu कहता है ये बात है, मतलब sugar daddy अच्छे नहीं होते ना, गंदा होता है sugar daddy होना। हैनिंग कहता है ऐसा नहीं था, sugar daddy अक्सर उनको कहा जाता है जो एज में बड़े रहते हैं और वो थोड़ा सा पैसा खर्च कर देते हैं, बट वो प्यार भी तो करते हैं, बट पता नहीं लोग ऐसे ही क्यों देखते हैं कि sugar daddy है तो बिस्तर गर्म करने के लिए ही है, प्यार व्यार नहीं है? ऐसा नहीं होता। sugar daddy पहले ऐसा हुआ करते थे जैसे कि मैं किसी से प्यार करता हूँ, वो एज बहुत सारे पैसे दे रहा है, मेरी सारी नीड पूरी कर रहा है और मैं भी उससे प्यार कर रहा हूँ। ये भी एक प्यार जैसा ही है, दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, बस एज डिफरेंट रहता है और वो आपको थोड़े पैसे दे देता है आपकी ज़रूरत के लिए, बस ये तो है, नॉर्मल ही है ये।
बस।
बट आजकल के लोग कहते हैं कि ओ sugar daddy है तेरा तो बिस्तर गर्म करने के लिए है। मुझे आजकल की जनरेशन बिल्कुल पसंद नहीं है। माना मैं उतना बूढ़ा नहीं हूँ बट फिर भी अपना Zhou zishu स्माइल करता है और कहता है मतलब sugar daddy गंदे नहीं होते।
अब
हैनिंग कहता है हाँ sugar daddy बिल्कुल गंदे नहीं होते। अब Zhou zishu मन में सोचता है ये sugar daddy गंदे नहीं होते, दोनों एक दूसरे से प्यार करते ही तो हैं, तो मतलब मैं wen kiexng का sugar daddy बन सकता हूँ।
अब
उसे अमीर चाहिए तो क्या हुआ, आजकल तो सबको अमीर चाहिए ना, सबको थोड़ी सी नीड होती है। पैसे से कोई थोड़ा ना प्यार करता है उतना, वो मेरे से भी तो करेगा, उसे पैसे चाहिए बट वो मेरे से प्यार भी तो करेगा ना। मैं तैयार हूँ wen kiexng का sugar daddy बनने के लिए, मैं उसे कह दूंगा कि मैं अमीर हूँ। अब अपना Zhou zishu ये सब सोच ही रहा होता है, तभी हैनिंग कहता है बट आपको कोई बोले ना कि sugar daddy बन जाओ तो मना कर देना, क्योंकि आपका sugar daddy यही होता है कि प्यार नहीं है, तुम पैसे दो और मैं तुम्हारी physical need पूरी करूँगा। आपके sugar daddy का मोटो यही होता है, तो आप मत बनना किसी के sugar daddy, ठीक है। अब ये सुन के Zhou zishu सोचता है हाँ मैं sugar daddy नहीं बन सकता, वैन तो sugar daddy चाहता है, अगर मैं उसका sugar daddy नहीं बना तो वो मेरे पास में नहीं रहेगा।
अब
Zhou zishu हैनिंग को कुछ बोलने वाला था, तभी ऑफिस के अंदर Zhou zishu के बड़े पापा का लड़का आ जाता है जिसका नाम है राजकुमार जिन। राजकुमार जिन को देख के Zhou zishu शांत हो जाता है और राजकुमार जिन से कहता है ओ भाई आप इतने दिनों बाद आके बैठिए ना। राजकुमार जिन बोलते हैं ओ Zhou zishu कितनी बार कहा है मुझे भाई मत बोला करो। अब Zhou zishu बोलता है ओ सॉरी जिन मैं भूल जाता हूँ। जिन कहता है ओ कोई बात नहीं, मुझे सिर्फ जिन कहा करो, कॉल मी जिन, ओनली जिन। अब Zhou zishu हाँ में सर हिलाता है और पीछे हैनिंग खड़ा रहता है। वो राजकुमार जिन को देख के बिल्कुल खुश नहीं था, वो मन में ही कहता है जिन कॉल मी जिन, साला एक बोतल में बंद कर दो जिन है तो ये हमेशा आके दिमाग खराब कर देता है। अब Zhou zishu राजकुमार से बोलता है चाय पियोगे? राजकुमार कहता है ओह क्यों नहीं। फिर राजकुमार हैनिंग से कहते हैं जाओ चाय लेके आ जाओ। हैनिंग कहता है ओह सॉरी सर बट मैं जाओ सर का असिस्टेंट हूँ, उनका नौकर नहीं, तो मैं ये काम नहीं कर सकता, आप कॉल करके मंगा लीजिए। अब राजकुमार जिन्ना हैनिंग को गुस्से में देखने लग जाते हैं, बट एक हैनिंग प्यारी सी स्माइल दे रहा होता है और अपना Zhou zishu इशारा कर रहा होता है कि ऐसा मत बोलो। राजकुमार जिन हैनिंग को कुछ बोलने ही वाले थे, तभी Zhou zishu जिन का हाथ पकड़ लेता है और कहता है जिन इसकी बात का ख्याल मत करो, मैं अभी चाय मंगाता हूँ। अब Zhou zishu कॉल करता है चाय के लिए। अब थोड़ी देर बाद ना ऑफिस में चाय आ जाती है और तीन कप आती है।
अब
राजकुमार जिन कहता है ये हैनिंग के लिए क्या जरूरत थी मंगाने की।
अब
अपना Zhou zishu कहता है हैनिंग को चाय बहुत पसंद है, अपना जिन सिर्फ मुंह बिगाड़ता है और कुछ नहीं कहता है।
लिए जाओ
Zhou zishu फिर कहता है वैसे कैसे आना हुआ? जिन कहता है यार थोड़ा सा काम है, कर दोगे क्या? जाओ कहता है हाँ बोलो ना क्या काम है। जिन कहते हैं मेरा एक दोस्त है, वो एक फंक्शन रख रहा है और वो चाहता है कि तुम चीफ गेस्ट बन के जाओ, तो तुम क्या चले जाओगे प्लीज़?
वो मेरा बहुत है, मैं उसे मना नहीं कर सकता।
तो कहता है
हाँ क्यों नहीं, मैं इतना तो कर ही सकता हूँ। अच्छा फ़ंक्शन कहाँ पे है और जाना कब?
है।
राजकुमार जैन बोलते हैं थैंक यू सो मच, जाओ कल जाना है चैंग कॉलेज में।
अब चैंग कॉलेज सुनते ही हैनिंग और जाओ का चेहरा एक साथ में ही बन जाता है क्योंकि चैंग कॉलेज में अपना wen kiexng स्टडी कर रहा है। अब अपना ना हैनिंग पीछे से मना कर रहा होता है कि मना कर दो, नहीं जा सकते हम, पर अपने Zhou zishu को समझ में नहीं आता है क्योंकि वो जिन की बहुत इज्जत करता है क्योंकि वो बड़ा भाई है और उसकी बात कोई टालता नहीं है, इसलिए अपना Zhou zishu हाँ कह देता है। अपना जिन खुश हो जाता है और कहता है थैंक यू सो मच, तुम बहुत अच्छे हो। और ये कहते ही राजकुमार जिन वहाँ से चला जाता है। जिनके जाते ही हैनिंग Zhou zishu से बोलता है सर आप पागल हो गए हैं क्या, आप चीफ गेस्ट बन के जाएंगे तो wen kiexng को पता नहीं चल जाएगा कि आप अमीर हैं। अपना Zhou zishu बोलता है बट मैं कर भी क्या सकता था। हैनिंग बोलता है मना कर सकते थे। जाओ कहता है पर कैसे। हैनिंग बोलता है क्या भगवान ने मुंह नहीं दिया है क्या सर? Zhou zishu कहता है एक दिन तो एक दिन पता चलना ही था ना, कल ही पता चल जाएगा, क्या टेंशन है। अब ना हैनिंग कहता है कोई टेंशन नहीं है, पर मैं चाहता था कि वो ना आपको गरीबी में एक्सेप्ट करे ताकि उसके प्यार का असली मतलब पता चल सके, बट क्या कर सकते हैं अब, क्योंकि आप तो अच्छाई की मूर्त हैं, आप तो किसी को मना नहीं कर सकते ना। अब Zhou zishu कुछ कह नहीं पाता है और बहुत अजीब सा इम्प्रेशन बना लेता है। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर अपना wen kiexng कमरे में मजे से बैठा हुआ था। मॉर्निंग का वक्त था और उसको कॉलेज जाना था, फिर भी वो मजे से बैठा हुआ है और cigarette पी रहा है। अपना फई वैन से बोलता है अरे यार लवलेस कब का चला गया है, तुझे नहीं चलना है क्या?
क्या
वैन बोलता है वैसे कौन सी स्टडी होगी आज, आज तो फंक्शन है ना, cigarette खत्म करके आऊँगा, तू जा मैं मज़े से आऊँगा, मुझे फंक्शन अटेंड करने का कोई शौक नहीं है।
मैं अपनी
अपना फई बोलता है बड़ा अजीब है तुम, चुपचाप आ जाना। और ये कहते ही फई वहाँ से चला जाता है और wen kiexng अभी भी cigarette पी रहा होता है। अब कहानी शिफ्ट अपने जाओ पे होती है जो कॉलेज के अंदर पहुंच गया होता है और वो बहुत नर्वस होके आ रहा होता है कि wen kiexng उसे देख रहा होगा। और अपना हैनिंग हमेशा की तरह अपने Zhou zishu के साथ ही था। हैनिंग भी इधर उधर नजर घुमा रहा होता है, देख रहा होता है कि wen kiexng आसपास है क्या। हैनिंग फिर धीरे से जाओ से बोलता है सर wen kiexng मुझे कहीं नहीं दिख रहा, ऐसा क्यों? अब ये बात सुन के जाओ खुश हो जाता है और कहता है कहीं wen kiexng आया ही ना हो फंक्शन में। हैनिंग बोलता है ये क्या बात हुई, अपने ही कॉलेज के फंक्शन में कौन नहीं आता है, मैं तो हमेशा अटेंड करता था छोटे से छोटा फंक्शन भी। जाओ बोलता है होते हैं ऐसे लोग, बहुत सारे होते हैं, मैंने भी एक दो बार मिस किया है, सही है ना। अब अपने Zhou zishu को wen kiexng तो नहीं बट उनके दोस्त देख लेते हैं, मतलब फई और लवलेस देख लेते हैं और वो सोचते रह जाता है कि हाँ Zhou zishu अमीर है। लवलेस फई की तरफ देखता है और कहता है यार wen kiexng की तो चांदी ही चांदी, जेटेड क्लोथिंग का मालिक उसके पीछे पड़ा हुआ है, यार उसको तो sugar daddy चाहिए था और ये एकदम परफेक्ट है sugar daddy में, ये तो wen kiexng से प्यार भी करता है। फई कहता है हाँ यार आज wen kiexng के लिए बहुत अच्छा दिन है, जैसे ही वो आएगा ना हम उसे ये बता देंगे। लवलेस भी कहता है हाँ बता देंगे।
अब वो दोनों ना एक दूसरे को थम दिखाते हैं कि ऑल द बेस्ट बोलते हैं कि बता के रहेंगे। अब अपना Zhou zishu बैठा हुआ रहता है और फंक्शन है, सब डांस वांस कर रहे हैं और Zhou zishu देख रहा होता है। फिर Zhou zishu वहाँ के प्रिंसिपल से बोलता है, सर वॉशरूम कहाँ पे है? प्रिंसिपल बोलते हैं हाँ अभी बताता हूँ।
प्रिंसिपल
प्रिंसिपल तो Zhou zishu को लेके जाने वाले रहते हैं, बट Zhou zishu बोलता है आप बता दीजिए मैं चला जाऊँगा। तो प्रिंसिपल बता देते हैं कि वॉशरूम कहाँ है। अब हैनिंग और अपना Zhou zishu दोनों वॉशरूम की तरफ जाते हैं।
वो दोनों
दोनों जैसे ही वॉशरूम जाते हैं अपना wen kiexng वहाँ पे एंट्री ले लेता है और कहता है हम्म, चीफ गेस्ट तो कहीं नहीं दिख रहा और वो दो नमूने भी नहीं दिख रहे, हम्म, शायद वॉशरूम में होंगे। वैसे भी उनका पूरा दिन वॉशरूम में ही गुजरता है। और ये कहते हैं अपना wen kiexng वॉशरूम की तरफ चला जाता है। अब wen kiexng जैसे ही वॉशरूम में जाता है ना तो देखता है कि कोई पर्सन बाहर खड़ा हुआ होता और वो अपना हैनिंग था। हैनिंग जैसे ही wen kiexng को देखता है वो थोड़ा सा नर्वस हो जाता है। हैनिंग मन में ही कहता है जाओ सर प्लीज़ बाहर मत आना, जाओ सर प्लीज़ बाहर मत आना। बट Zhou zishu उस समय ही बाहर आ जाता है और कहता है चले हैनिंग अब मैं फ्रेश हो गया, फटाफट चलते हैं। और ये कहते ही वो जाने वाले रहते हैं। तभी अपना Zhou zishu भी देख लेता है कि wen kiexng आ रहा है वॉशरूम की तरफ ही, इसलिए Zhou zishu फटाफट वॉशरूम में जाने की कोशिश करता है, बट wen kiexng Zhou zishu को देख लेता है। wen kiexng जैसे ही जाओ को देखता है तो कहता है हे तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम मेरा पीछा करते करते कॉलेज के अंदर आ गए, शर्म नाम की चीज है कि नहीं तुम्हें, और ये तुमने क्या ड्रेस पहन रखा है। अपना wen kiexng कहता है अच्छा तुम अमीर दिखाना चाहते हो ताकि मैं तुमसे इम्प्रेस हो जाऊं, मुझे पता है कि तुम कंगाल हो एक नंबर के, तो मैं तुमसे इम्प्रेस नहीं होने वाला। अब अपना Zhou zishu कुछ बोले बट wen kiexng सुनने के लिए तैयार ही नहीं। wen kiexng कहता है फिर तुम्हें बहुत प्यार से समझा लिया बेटे, अब थोड़ा सा तेवर दिखाना पड़ेगा। और ये कहते ही wen kiexng अपने शर्ट का ना स्लीव ऊपर करता है और कहता है तुम तो गए। हैनिंग धीरे से ही कह रहा होता है जाओ सर wen kiexng करने क्या वाला है। जाओ कहता है स्लीव ऊपर कर रहा है पक्का मार पड़ेगा। हैनिंग कहता है पर इतनी क्या बड़ी गलती कर दी। जाओ कहता है खा लेना इसके हाथ से मार, कुछ नहीं हो सकता, मैं इसे रिपीट में मार भी नहीं सकता। हैनिंग कहता है तो मैं मार दूं सर? जाओ कहते हैं हाथ तोड़ दूंगा हैनिंग अगर तूने वैन को छुआ भी तो। हैनिंग कहता है यार ये सर ये तो गलत है ना, आपकी वजह से कोई मुझे चोर समझता है, मुझे मार भी खाना पड़ेगा। अपना Zhou zishu हैनिंग के ना सिर पे थपथपाता है और कहता है तो मेरा असिस्टेंट से ज्यादा मेरा दोस्त है, तो खा लेना मार। अपना हैनिंग कहता है भगवान ही बचाए मुझे। अब अपना wen kiexng है ना अच्छा खासा उन दोनों को तोड़ देता है, मतलब बहुत मारता है। अपना बेचारा Zhou zishu और हैनिंग वॉशरूम के दरवाजे के पास ही बैठे हुए थे। अपना wen kiexng फिर कहता है तुझे क्या लगा तेरा दोस्त को तू अपने साथ लेके आएगा तो मैं मान जाऊंगा क्या? नहीं मानने वाला, मैंने पहले भी कह रखा है, इसलिए आइंदा से मेरा पीछा किया ना तो सच्ची में तेरे टांग हाथ तोड़ के तेरे हाथ में रख दूंगा। अब जाओ कहता है एक मिनट, टांग हाथ तोड़ के मेरे हाथ में कैसे रख सकते हो, क्योंकि तुम तो मेरा हाथ भी तोड़ रहे हो। अपना wen kiexng आंखें बड़ी कर लेता है और मुक्का दिखाता है और कहता है हाँ मेरे से जुबान लड़ाएगा, और तोड़ू क्या तुझे? अपना हैनिंग जाओ के मुंह पे हाथ रख लेता है और कहता है नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, आप जाइए प्लीज़ जाइए। वैन कहता है हाँ तमीज में रहना, और ये कहता ही बड़ा खुश होके वहाँ से जाने लगता है। अब wen kiexng के जाते ही हैनिंग बोलता है बहुत गंदा मारता है, कौन कह सकता है इसकी ये छोटी है गुंडा है क्या। Zhou zishu कहता है मैं मान गया यार, तू मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, मेरे लिए मार भी खा लिया, मुझे जो पंच पड़ने वाले थे वो तूने अपने ऊपर ले लिए, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तेरे वजह से मुझे कम मार खाने को मिला है। अब हैनिंग बड़े हिम्मत दिखा के उठता है और जाओ को भी उठाने की कोशिश करता है।
अब Zhou zishu उठता है तो हैनिंग उसके कंधे पे हाथ रख लेता है और हैनिंग के कंधे पे Zhou zishu हाथ रख लेता है और वो दोनों बहुत मुश्किल से चलने लगते हैं।
अब अपना wen kiexng बड़े ही स्वैग से अपने दोस्तों के पास जाता है और कहता है कब से ढूंढ रहा हूँ, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? वो दोनों कहते हैं यार तुझे बहुत अच्छी बात बतानी है। wen kiexng कहता है यार मुझे भी एक अच्छी बात बतानी है। वो कहते हैं तुझे भी अच्छी बात बतानी है। wen kiexng कहता है हाँ। फिर उसके दोस्त कहते हैं ठीक है पहले तू ही बता ले। wen kiexng कहता है नहीं पहले तुम बता लो। फिर वो कहते हैं तुम तुम तुम, ऐसे ही चलता रहता है। फिर wen kiexng कहता है ठीक है मैं ही बताता हूँ, जो मेरा पीछा कर रहा था ना। अब फई को लगता है, फई और लवलेस को लगता है कि जाओ को मतलब अपने वैन को पहले ही पता चल गया है कि जाओ अमीर है, इसलिए वो खुश होकर बोलते हैं हाँ। वो कुछ और बोलते हैं उससे पहले wen kiexng बोलता है आज मैंने उसको बहुत मारा है, पीछा करते करते वॉशरूम में आ गया, ये तो बहुत गलत बात है ना, ऐसे गुंडे लोग करते हैं, मुझे पसंद नहीं है, इसलिए आज मैंने उनको खूब मारा है। तुझे पता है आज तो वो अपने दोस्त को भी लेके आया था। हाँ ऐसे लोग बिल्कुल अच्छे नहीं होते। अपने लवलेस और फई का तो चेहरा खुला का खुला रह जाता है और वो कहता है क्या तूने उसको मारा? wen kiexng अपने कमर पे हाथ रख लेता है और कहता है हाँ तो मुझे कम समझ रखा है क्या, बच्चा दिखता हूँ बट हूँ नहीं, उनका भी बाप हूँ मैं। तोड़ दिया सालों की हड्डियाँ, अब लंगड़ते लंगड़ते चलेंगे। फई कहता है खुद के पाँव पे कुल्हाड़ी मारना किससे कहते हैं, ये wen kiexng से सीखो और आप भी सीखो कि वीडियो देख लेते हैं ना तो लाइक भी कर देते।
होती है अपने Zhou zishu से, जिसको wen kiexng ने बहुत मारा होता है। अब अपना हैनिंग और Zhou zishu जैसे तैसे करके प्रिंसिपल के पास पहुंचते हैं। प्रिंसिपल जाओ को देख के बोलते हैं हाँ जाओ जी आपको क्या हो गया है, आपको किसी ने मारा है क्या? जाओ कहता है नहीं मुझे किसी ने नहीं मारा है, वो तो मैं वॉशरूम में गिर गया था बस।
प्रिंसिपल कहते हैं सच्ची में? जाओ कहता है हाँ। प्रिंसिपल फिर अपने
हैनहिंग को बोलते हैं आप भी गिर गए थे क्या? हैनहिंग कहता है हाँ मैं भी गिर गया था।
प्रिंसिपल कहते हैं बट मुझे नहीं लगता कि आप गिरे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है किसी ने मारा है आपको, अगर मारा है तो बोलिए, मैं हाथों हाथ उसे कॉलेज से निकाल दूंगा। जाओ घबराते हुए बोलता है नहीं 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 मैं गिर गया था, अब मेरी बात मानिए ना, मैं सच कह रहा हूँ। अब प्रिंसिपल के बहुत फोर्स करने के बाद भी अपना Zhou zishu और हैनहिंग कुछ नहीं कहते हैं तो प्रिंसिपल भी इस बात पर और कुछ कर नहीं पाते हैं।
अब Zhou zishu और हैनहिंग वापस प्रिंसिपल के पास बैठ जाते हैं। अब कहानी अपने wen kiexng पे शिफ्ट होती, जो अभी भी अपने दोस्तों के पास खड़ा था। wen kiexng की अचानक से नज़र जाओ और अपने हैनहिंग पे पड़ती है जो प्रिंसिपल के पास बैठे हुए थे। ये देख के अपना wen kiexng थोड़ा हैरान हो जाता है और कहता है हाँ
ये दोनों प्रिंसिपल के पास क्या कर रहे हैं? फिर पीछे से अपना फई बोलता है, ये प्रिंसिपल के पास इसलिए बैठे हैं क्योंकि Zhou zishu यहाँ का चीफ गेस्ट है और वो जो उसके पास में जो लड़का बैठा है वो उसका असिस्टेंट है। अब ये बात सुन के तो अपना wen kiexng और हैरान हो जाता है और फई की तरफ देखता है और कहता है, ये तू सच बोल, झूठ तो नहीं बोल रहा ना? अपना फई बोलता है, तेरे से झूठ बोल के मैं क्या ही करूँगा, हम तो तुझे यही बताना चाहते थे कि Zhou zishu अमीर है, वो तेरा sugar daddy बन सकता है, पर तूने तो अपने पाँव पे खुद ही कुल्हाड़ी मार ली। ये बात सुन के wen kiexng वापस जाओ की तरफ देखता है और कहता है, अमीर है? फई कहता है, हाँ बहुत ज़्यादा अमीर है, तूने वो जेट जेट क्लोथिंग्स के बारे में तो सुना ही होगा ना, Zhou zishu वहाँ का ओनर है। अब तू ही सोच ले कि Zhou zishu कितना अमीर होगा। wen kiexng जाओ की तरफ देखा ही जा रहा था बड़े घूर घूर के। wen kiexng बोलता है, जेट जेट क्लोथिंग्स का ओनर Zhou zishu. अब कहानी शिफ्ट होती है रात के आठ बजे। अपना फई wen kiexng को Zhou zishu की इंस्टा प्रोफाइल दिखा रहा था। Zhou zishu ने अपनी इंस्टा आईडी पे बस तीस पोस्ट किए थे, बट उसके फॉलोअर्स बीस मिलियन थे और उसने फॉलो बस तीन लोगों को ही किया था। Zhou zishu के फॉलोअर्स में एक तो उसकी ही आईडी थी, मतलब उसकी कंपनी की आईडी थी, जहाँ पे वो अपने कंपनी के ड्रेसेस डालता था, मतलब जेट जेट क्लोथिंग्स के ड्रेस डालता था। और दूसरी आईडी किसी ये भाई नाम की पर्सन की थी और तीसरी आईडी अपने हान हिंग की थी। अपना wen kiexng जाओ की प्रोफाइल देख के बोलता है, देखो भाई साहब के कितने एटीट्यूड है, बीस मिलियन लोगों ने फॉलो किया है बट फॉलो बैक सिर्फ तीन को ही मिला है। इनको क्या, एक तो उसकी खुद की ही कंपनी की आईडी है और दूसरा उसका असिस्टेंट ही है, बट ये तीसरा पर्सन कौन है? ये भाई। ये बात सुन के अपना लवलेस बोलता है, वाह wen kiexng अभी बॉयफ्रेंड बना नहीं बट पहले से ही जासूसी स्टार्ट कर दी। wen kiexng बोलता है, नहीं वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं बनने वाला, वो बस मेरा sugar daddy बनने वाला है और मैं कोई जासूसी नहीं कर रहा। लवलेस बोलता है, हम्म हम्म ठीक है। अब अपना wen kiexng अपने फई के हाथ से फ़ोन ले लेता है और Zhou zishu की फ़ोटोज़ देखने लग जाता है, जिसमें बहुत अच्छे लाइक थे और सारी लड़कियां फिर लड़के कमेंट कर रहे थे कि हाय आप कितने सुंदर हो, आप जैसा मुझे पार्टनर मिल जाता ना तो मेरी लाइफ बन जाती।
अब wen kiexng फई को वापस फ़ोन दे देता है और कहता है, हम्म Zhou zishu मेरा sugar daddy बनने के लिए एकदम परफेक्ट है।
अपना फई बोलता है, हम्म परफेक्ट तो है क्योंकि अमीर है और खूबसूरत भी। wen kiexng बोलता है, हाँ ये तो है बट एक और बात है। लवलेस बोलता है, क्या बात है? अपना wen kiexng बोलता है, हम्म, Zhou zishu के प्रोफाइल पे मेरे एक्स ने कमेंट किया था और लिखा था कि आप मेरे आइडल हो। हाँ तो अपने बॉयफ्रेंड को चलाने के लिए ये Zhou zishu परफेक्ट है। अपना फई बोलता है, wen kiexng तुम्हारे बीस बॉयफ्रेंड बने थे ना, और ये तुम्हारा इक्कीसवां था। तुमने कभी अपने बीसवें बॉयफ्रेंड को जलाने की कोशिश नहीं की, पर तुम्हारा इक्कीसवें बॉयफ्रेंड को तुम इतना जलाने के पीछे क्यों पड़े हो? अपना wen kiexng बोलता है, क्योंकि उसने मुझे छोड़ दिया ना, हमेशा मैं लोगों को रिजेक्ट करता हूँ, बट इसने मुझे रिजेक्ट किया और इतने अजीबोगरीब रीज़न से। अपना फई बोलता है, आ, रीज़न क्या था? तूने तो आज तक हमें बताया ही नहीं। wen kiexng बोलता है, चलो छोड़ो ना, पुरानी बातों को भूल जाओ, अब तो मेरा नेक्स्ट टारगेट है Zhou zishu. हम्म, Zhou zishu तुम तो बन के रहोगे मेरे sugar daddy, क्योंकि मुझे पता है कि तुम मेरे से पागलों की तरह प्यार करते हो। अब कहानी शिफ्ट अपने Zhou zishu पे होती है, जो बिना खाना खा रहा होता है। अचानक से उसको हिचकी आने लगती है। फई हाथों हाथ जाओ को पानी देता है और कहता है, हम्म, सर शायद आपको कोई याद कर रहा होगा। जाओसू पानी पीता है और कहता है, मुझे कौन याद करेगा, अपना ये भाई तो बाहर ही गया है और भाई जिन मुझसे मिले ही थे कल, और तुम तो मेरे पास में ही हो ना, तो अब कोई नहीं बचा जो मुझे याद करेगा।
वही बोलता है, ठीक है ठीक है, छोड़िए, ऐसे ही हिचकी आ गई होगी, चलिए आप अपना खाना ख़त्म कर लीजिए। अपना Zhou zishu बोलता है, हम्म तुम भी फटाफट ख़त्म कर लो। अपना हैन हिंग बोलता है, जी सर। Zhou zishu बोलता है, हम्म तुम परसों चले जाओगे मीटिंग के लिए, मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी। अपना हैनिंग बोलता है, सर आप ही तो भेज रहे हैं मुझे, मैं कौन सा जाना चाहता था। Zhou zishu बोलता है, वो मीटिंग बहुत ज़रूरी है, बट मुझे जाने का भी मन नहीं है, इसलिए भेज रहा हूँ, माफ़ करना, बट एक वीक तक थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। अपना हैनिंग कहता है, क्यों नहीं सर, और मैं पक्का कह रहा हूँ मैं वो डील फाइनल करके आऊँगा। अपना Zhou zishu बोलता है, हम्म, थैंक यू हैनिंग। हैनिंग बोलता है, मुझे थैंक यू बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है सर। Zhou zishu बोलता है, ज़रूरत है, अब तुम चुपचाप खाना खाओ, मेरे से जुबान मत लड़ाओ। हैनिंग मुस्कुराता है और कहता है, जी ठीक है। अब हमें नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे wen kiexng वापस से चाय के साथ cigarette पी रहा होता है। अब wen kiexng चाय और cigarette खत्म करके नहाने जाता है और फटाफट तैयार हो जाता है। wen kiexng अपने बालों को सही करता है, अपने शर्ट के दो बटन खोल लेता है, परफ्यूम लगा लेता है और बोलता है, हम्म हो गया मैं तैयार। और आज ना wen kiexng रोजाना से काफ़ी जल्दी उठ गया होता है। फई ये देख के बोलता है, हाँ कॉलेज के लिए इतनी जल्दी तैयार हो गया, बट इतना तैयार क्यों हुआ, इतना सारा सेंट किससे इम्प्रेस करना चाहता है? अपना wen kiexng बोलता है, तुझे किसने बोला कि मैं कॉलेज के लिए तैयार हो रहा हूँ, मैं तो Zhou zishu से मिलने जा रहा हूँ ताकि मैं उसे अपना sugar daddy बना सकूँ। मैं जल्द से जल्द अपना काम ख़त्म करना ज़्यादा पसंद करता हूँ। और ये कहते ही wen kiexng घर से चला जाता है और कहते जाता है, चाबी डोरमेट के नीचे ही रखना और कहीं नहीं। फई बोलता है, ठीक है। अब अपने Zhou zishu को दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और उसके पास आज हैनहिंग नहीं था, हैनहिंग कहीं गया हुआ था। आज जाओ के पास राजकुमार जैन आए हुए थे और उससे काफ़ी देर से बात कर रहे थे।
और Zhou zishu को भी बात करना पड़ रहा था क्योंकि अपना राजकुमार जैन जाओ के बड़े पापा के लड़के हैं। अब हमें wen kiexng को दिखाया जाता है जो एक फ्लावर शॉप में था और Zhou zishu के लिए एक फ्लावर चूज कर रहा था और फूल वाला था, इसे ले लीजिए, ये आपके लवर के लिए ठीक है, दोस्त के लिए। अब वो फूल वाला ना बहुत सारी वैरायटी बता देता है कि कौन से किसके लिए होना चाहिए। अपना wen kiexng बोलता है कोई sugar daddy के लिए फूल है क्या? वो जो फूल बेच रहा था उसका इम्प्रेशन तो अलग हो जाता है और वो कहता है क्या sugar daddy के लिए? wen kiexng बोलता है हाँ sugar daddy के लिए, मुझे मेरे sugar daddy के लिए फूल चाहिए, तो बताओ मैं कौन सा लूँ। अब वो फूल वाले को तो समझ में ही नहीं आ रहा होता है कि वो फूल कौन सा दे, इसलिए वो बोल देता है कि वाइट फूल ले लीजिए। अपना wen kiexng कहता है हम्म ठीक है, कितने का है? फूल वाला कहता है साढ़े पाँच सौ। अपना wen kiexng बोलता है इस मैयत वाले वाइट फूल के लिए मैं साढ़े पाँच सौ दूँ? नहीं भाई चार सौ दूंगा, चार सौ चलता है तो ठीक है, नहीं तो मैं जाता हूँ कहीं और से ले लूँगा। वो फूल वाला कहता है आपने तो बहुत कम करवा दिया, बट कोई बात नहीं, चार सौ ही दे दीजिए। अब wen kiexng उसको चार सौ फूल मतलब चार सौ रुपये देता है और कहता है हम्म, ये हुई ना अच्छी बात। और ये कहते ही अपना फूल लेके वहाँ से चला जाता है। वो फूल वाला अभी भी सोच रहा था sugar daddy ये क्या होता है। अब अपना wen kiexng एक चॉकलेट शॉप पे जाता है और अपने Zhou zishu के लिए चॉकलेट सेलेक्ट करने लगता है कि उसे वो कौन सा चॉकलेट दे। अब wen kiexng की नज़र एक ब्लैक चॉकलेट पे पड़ती है तो wen kiexng मन में सोचता है हम्म, ये सारे अमीर लोगों के ना पसंद कुछ अलग ही होते हैं, शायद Zhou zishu को ब्लैक चॉकलेट पसंद हो। अब wen kiexng सोच लेता है कि ब्लैक चॉकलेट लेने का, तभी उसकी नज़र अचानक से एक पर्सन पे पड़ती है जो कपल थे और वो स्ट्रेट कपल थे। लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड के लिए एक ना हार्ट शेप वाला चॉकलेट लिया होता है। वो एक हार्ट शेप के डब्बे पे आया था और उस डब्बे में बहुत प्यारी डिज़ाइन बनी हुई थी। अब अपना wen kiexng थोड़ी देर उस चॉकलेट को देखता है, फिर अपने ब्लैक चॉकलेट को देखता है और चॉकलेट शॉप के ऑनर के पास जाके बोलता है वो जो कपल ने जैसा चॉकलेट लिया है ना सेम टू सेम मुझे भी वैसा चाहिए। चॉकलेट ऑनर कहता है जी सर मैं अभी देता हूँ, और wen kiexng को वो चॉकलेट दे देता है। अपना wen kiexng बोलता है इसकी प्राइस क्या है? ऑनर बोलता है सर एक हज़ार। अपना wen kiexng बोलता है क्या एक हज़ार? कौन सा हीरे बेच रहा है भाई इसके अंदर? अपना वो ऑनर बोलता है सर इसकी डिज़ाइन देखिए ना कितनी क्यूट है, इसमें जो बॉक्स का मटेरियल यूज़ किया हुआ है बहुत महंगा है और चीज़ों भी बहुत अच्छी वैरायटी वाली है। अपना wen kiexng सर पे हाथ रख लेता है और कहता है हम्म, ब्लैक चॉकलेट ही ले लेता तो सही रहता। अपना wen kiexng फिर ऑनर से कहता है थोड़े से भी पैसे कम नहीं हो सकते क्या? ऑनर कहता है सर ये तो एम आर पी पे बिकता है ना। अपना wen kiexng बोलता है तो एम आर पी थोड़ी सी घटा दो यार, इतना महंगाई। वो ऑनर चॉकलेट वापस रख लेता है और कहता है सर आ, सस्ते में नहीं दे सकते, आप माफ़ कीजिए, आप कोई और ले लीजिए, नहीं तो आप जा सकते हैं यहाँ से। wen kiexng मन में कहता है अच्छा मेरे से इस तरीके से बात। अब ना ना wen kiexng की नज़र एक आइसक्रीम वाले पे पड़ती है जो उसी और उसी शॉप का आइसक्रीम वाला है जो दूसरों का आइसक्रीम दे रहा होता है।
wen kiexng देखता है कि वो जो ओनर मतलब जो शॉप वाला है ना, जो आइसक्रीम दे रहा है, वो अपने नाक की ना ऐसे नाक साफ कर रहा है और हाथ धो भी नहीं रहा है और उसी गंदे हाथों से लोगों को अपना आइसक्रीम सर्व कर रहा है।
अब
wen kiexng ये शॉप कर लेता है, अपना कैमरा चालू करता है और थोड़ी देर ना उसी आइसक्रीम वाले पे अपना कैमरा रखता है और थोड़ी देर बाद वो आइसक्रीम वाला वही हरकत वापस करता है कि अपना नाक साफ करता है, हाथ पोंछता भी नहीं है कपड़े से और सीधा आइसक्रीम सर्व कर देता है। अब wen kiexng स्माइल करता है और कहता है, जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो टेढ़ी उंगली से निकाल देनी चाहिए। wen kiexng फिर वापस उसी ओनर के पास जाता है और कहता है, आ, अब तो मुझे चॉकलेट फ्री में दे दो। मालिक कहता है, सर शायद आप पागल हो गए हैं, आप जा सकते हैं। wen kiexng कहता है, एक मिनट।
अब
wen kiexng ने जो वीडियो रिकॉर्ड किया होता है ना, वो रिकॉर्डिंग उसको दिखा देता है, उसके ओनर को दिखा देता है और कहता है, आपको पता है अनहाइजीनिक चीज़ों की वजह से कितने लोग बीमार होते हैं, अगर मैं ये वीडियो फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट के पास भेज दूँ तो आपकी ये दुकान पे ना सील लग सकता है। अब आप ही सोच लीजिए, आप मुझे एक हज़ार की चॉकलेट देना प्रेफर करते हैं या फिर अपना दुकान बंद करना। अब उस ओनर के पास ना कोई और ऑप्शन नहीं रहता और वो चॉकलेट wen kiexng को फ्री में ही दे देता है। wen kiexng कहता है, चल ऐसी एक और चॉकलेट दे मुझे। वो ओनर कहता है, सर आप मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं ना।
wen kiexng
सिंह बोलता है, तुम्हारी गलती है, तुमने मुझे इस तरीके से बात किया ही क्यों।
अब
ओनर के पास कोई और ऑप्शन ही नहीं बचा था, इसलिए अपना wen kiexng जो जो मांगता है ना ओनर वो दे देता है फ्री में।
अब
wen kiexng ने वैसी दो चॉकलेट ले ली थी, एक केक ले लिया था, एक फूड बियर ले लिया था और अपने लिए एक जेली आइसक्रीम ले ली थी जो पैकेट में आती है वो वाली। अब wen kiexng आइसक्रीम खा रहा था और कह रहा था, हम्म, wen kiexng से पंगा लेना ना दुनिया की सबसे बड़ी गलती है। हम्म। अब अपना wen kiexng है ना अपने जेटेड क्लोथिंग के बाहर पहुंच गया होता है। wen kiexng उस बिल्डिंग को देखता और कहता है, ओ भाई गजब, मतलब wen kiexng तूने तो बहुत लंबा हाथ मार दिया यार, मुझे नहीं पता था क्यूट सा दिखने वाला लड़का इतना अमीर निकलेगा। हम्म, बेचारा मेरे प्यार में फंस गया, अब तो उसका क्या ही होगा। अब wen kiexng बिल्डिंग के अंदर जाने ही वाला रहता है, तभी वहाँ का सिक्योरिटी गार्ड रोक लेता है जिसका नाम गाओचोन है, आपको याद ही होगा। गाओचोन बोलता है, इस बिल्डिंग में सब कोई अलाउ नहीं है, यहाँ पे जो काम करता है वो या फिर मॉडल या फिर जाओ सर के दोस्त, ये लोग ही अलाउ हैं, तो आप प्लीज़ जा सकते हैं, अगर अपॉइंटमेंट है तब आप मुझे दिखाइए, मैं आपको भेज दूंगा अंदर। अपना wen kiexng गाओचोन को देखता है और कहता है, अबे मोटे, मैं ना तेरा पेट फाड़ दूंगा, चुपचाप अंदर जाने दे मुझे, नहीं तो तेरे साथ बहुत बुरा होगा। गाओचोन बोलता है, धमकी दे रहे हो मुझे, मारोगे क्या?
wen
kiexng बोलता है, मैं नहीं मारूंगा, बट तुम्हारा ओनर है ना Zhou zishu, वो तुम्हें काम से निकलवा देगा क्योंकि तुमने उसके जान से भी प्यारे पर्सन को बाहर रखा है खड़ा। पता है यहाँ पे कितनी धूप आ रही है, तुम्हारा तो काम है बाहर रहना, बट मेरा नहीं।
इसलिए मुझे चुपचाप अंदर जाने दो। और ये कहते ही wen kiexng अंदर जाने वाला रहता है, तभी गाओचुन wen kiexng को वापस रोक लेता है और कहता है, जी नहीं सर, हम आपको अंदर जाने नहीं दे सकते, अगर अपॉइंटमेंट है तो दीजिए, हम अभी भेज देंगे आपको अंदर। wen kiexng अपने सर को दबाता है और कहता है, हद है यार, एक काम कर, अपने जाओ सर को कॉल कर और पूछ कि wen kiexng नाम का कोई इंसान आया है, उसे अंदर भेजूं? मुझे पूरा यकीन मत बोलेगा कि भेजो अंदर। गाओचुन बोलता है, ठीक है मैं अभी पूछता हूँ। अब गाओचुन जाओ के पास कॉल करता है, मतलब लैंडलाइन पे कॉल करता है, जो जाओ के ऑफिस में जो टेलीफोन है ना उस पे कॉल करता है। अभी जो अपना Zhou zishu रहता है ना वो वॉशरूम गया होता है, इसलिए वो कॉल राजकुमार उठा लेते हैं। गाओचुन राजकुमार से बोलते हैं, जाओ सर से बोलिए wen kiexng नाम का कोई पर्सन मिलने आया है, क्या ऑफिस में भेजना है? अपना राजकुमार जैन वो खुद ही डिसाइड कर लेता है कि नहीं भेजना है। गाओचुन बोलता है, आपने जाओ सर से पूछा? राजकुमार जैन बोलता है, हाँ हाँ पूछा है मैंने, अब ज़्यादा बहस मत करो, फ़ोन काटो। और ये कहते ही राजकुमार खुद ही फ़ोन काट देते हैं।
गाओचुन बोलते हैं,
हम्म, आपका नाम लिया मैंने, बट जाओ सर ने मना कर दिया, वो आपसे मिलना नहीं चाहते हैं। ये बात सुन के wen kiexng को झटका लगता है और बोलता है, क्या मना कर दिया? तुम्हें पूरा यकीन है? गाओचुन बोलता है, आप आँख के अंधे हो क्या? आपके सामने ही तो मैंने कॉल किया है। wen kiexng अब बोल भी क्या सकता था, गाओचुन ने तो उसकी आंखों के सामने से ही फोन किया है। अब अपना जो wen kiexng रहता है ना, उसे गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है और इसलिए wen kiexng अब भी से गुस्सा होने लगा था। वो बोलता है, मुझे अंदर आने से मना किया, मुझे धूप में खड़ा कर रहा है, तुझे उसको तो मैं छोड़ूंगा नहीं, इतने दिन मेरे पीछे पड़ा और आज मैं आया तो वो मुझे इग्नोर कर रहा है, हम्म, उसके तो मैं जान ले लूंगा।
मुझे
अब अपने Zhou zishu को दिखाया जाता है जो वॉशरूम से आ गया होता है और अपने डेस्क पे बैठ जाता है और कहता है, भाई किसी का कॉल आया था क्या? राजकुमार जैन बोलता है, यार भाई नहीं, और कॉल नहीं आया था। Zhou zishu बोलते हैं, हम्म, मुझे लगा कि किसी का कॉल आया था। अब wen kiexng ना गुस्से में बाहर ही खड़ा था और उसके हाथ में सामान भी था। अपना wen kiexng बोलता है, इतना सारा सामान लेके बाहर खड़ा हूँ, कितना अजीब लग रहा है मुझे। Zhou zishu मैं तो तुझे छोड़ूंगा नहीं। अब wen kiexng की नज़र ना एक बच्चे पे पड़ती है जो ना फुटबॉल खेलने जा रहा होता है। उसके हाथ में बॉल और बैट था। अब, अब उस बॉल को देख के wen kiexng के ना दिमाग में एक शैतानी आइडिया आता है। wen kiexng उस बच्चे के पास जाता है और कहता है, ये बॉल कितने का लाया है तुमने बच्चा? वो बच्चा बोलता है, ये तो मैंने पचास रुपए का लाया है, बहुत अच्छी है, मैंने ना पॉकेट मनी जमा करके लाया था। अब अपना wen kiexng ना उस बच्चे के स्टाइल में ही बोलता है, ओ प्यारा बच्चा, आप कितने स्ट्रांग हो, आप ना इतने छोटे हो के इतने भारी बॉल के साथ खेल लेते हो। वो बच्चा बोलता है, हाँ मैं बहुत अच्छे से खेल लेता हूँ, मैंने तो मम्मी से बोला था शो वाला दिलाने का, बट मम्मी ने मना ही कर दिया, तो मैंने पॉकेट मनी जमा करके खुद खरीदा। अब wen kiexng उस बच्चे के सर पे हाथ फेरता है। उसने जो एक हज़ार वाली चॉकलेट ली थी ना, वो एक चॉकलेट का बॉक्स उस बच्चे को दे देता है
और दो रुपये देता है और कहता है, ये बॉल मुझे दे दो और तुम ये चॉकलेट और ये पैसे रख लो, तुम ना इससे दो बॉल और ला सकते हो सौ सौ वाली। वो बच्चा पहले तो मना करता है बट wen kiexng उसे बहुत प्यार से कहता है, तो वो बच्चा ना अपना बॉल wen kiexng को दे देता है और चॉकलेट और पैसे लेके वहाँ से चला जाता है।
अब अपना गाओचोन है ना wen kiexng को देखा ही जा रहा होता है। गाओचोन मन में बोलता है, ये शैतान बच्चा अब क्या करने वाला है उस बॉल के साथ। अब wen kiexng उस बॉल को देख के ना एक ईवल सी स्माइल कर रहा होता है और मन में कहता है, हम्म, अब आएगा मजा। अब wen kiexng है ना जो उसका सामान था ना वो बाहर एक चेयर पड़ी हुई थी, उस चेयर पे रख लेता है। गाओचोन के शरीर पे बड़े प्यार से हाथ रखता और कहता है, वैसे ये पूरी बिल्डिंग विंडो वाली है, तो तुम्हें क्या लगता है कि इस विंडो में अपने Zhou zishu का ऑफिस होगा? तुम तो बता ही सकते हो, तुम तो मुझे बहुत होशियार लग रहे हो इसलिए। अपना गाओचोन बोलता है, हाँ मुझे पता है, मुझे सब कुछ पता है। वो ऊपर के पांचवें बिल्डिंग है ना, उसके पांचवें नंबर वाली जो विंडो है ना, वो अपने जाओ सर की ऑफिस है। बहुत प्यारी ऑफिस है, बहुत संभाल के रखते हैं Zhou zishu सर। अपना wen kiexng बोलता है, thank you so much. गाओचन बोलता है, वैसे तुमने पूछा क्यों? wen kiexng बोलता है, तुम खुद ही देख लेना, और एक अजीब सी स्माइल करता है। अब वो जो पूरी बिल्डिंग है ना गाइस, वो कांच वाली बिल्डिंग है, तो अंदर के लोग चाहे ना तो बाहर सब कुछ इजीली देख सकते हैं, बट बाहर के लोग अंदर कुछ इजीली नहीं देख सकते हैं। अब अपना wen kiexng उस बॉल को लेके ना एकदम सीधा हो जाता है। गाओचोन तो बस देख ही रहा होता है कि wen kiexng करने क्या वाला है। तभी वो wen kiexng उस बॉल को ना Zhou zishu के विंडो की तरफ फेंक देता है और wen kiexng की बॉल एकदम परफेक्ट Zhou zishu के विंडो पे ही लगी होती है, बट वो विंडो स्ट्रॉन्ग थी इसलिए टूटती नहीं है। बट अंदर बैठा हुआ Zhou zishu वो अचानक से डर जाता है बॉल की आवाज़ से और कहता है, ये कौन जाहिल इंसान है जो बॉल फेंक रहा है। राजकुमार जिन भी बोलते हैं, हाँ यार ऐसा कौन करता है। ये देख के नीचे अपना गाओचुन घबरा जाता है कि जाओ सर उसे बहुत डांटने वाले हैं। अब अपना गाओचुन ऐसे घबराया हुआ था और वो wen kiexng से बोल रहा था, यार तू पागल है क्या, अब फटाफट निकल जा, नहीं तो जाओ सर तुझे छोड़ेंगे नहीं।
wen kiexng बोलता है, ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन किसको नहीं छोड़ेगा।
जिसु जब विंडो की तरफ आता है तो देखता है कि wen kiexng नीचे खड़ा है और ऐसा ना अपने बीच वाली उंगली दिखाया जा रहा है।
wen kiexng को नीचे देख के अपना Zhou zishu एकदम हैरान हो जाता है और वो खुश भी रहता है बहुत।
अपना राजकुमार जिन कहता है, ये कौन पागल इंसान है, देखो बीच वाली उंगली हमें दिखा रहा है। अब जो अपना wen kiexng है ना वो अपनी बीच वाली उंगली दिखाने लगता है दोनों, और वहीं पे रोड पे ही नाचने लगता है, हल्की हल्की सी ना कमर हिला रहा होता है अपनी उंगलियां दिखा के।
ये देख के तो राजकुमार जिन बहुत गुस्सा हो जाते हैं। गाओचोन wen kiexng को भगाने की बहुत कोशिश कर रहा होता है, बट अपना Zhou zishu wen kiexng को देख के एक प्यारी सी स्माइल कर रहा होता है। तभी ना वहाँ पे अचानक से हैनिंग आ जाता है। वो wen kiexng से थोड़ा दूर ही रहता है, तो हैनिंग देखता है कि wen kiexng वहाँ पे खड़ा है जेटेड क्लोथिंग के बाहर और वो बीच वाली उंगली दिखा के नाच रहा है। ये देख के अपना हैनिंग बोलता है, कितना अजीब लड़का है ये, आ,
ये कैसी हरकत है? और बीच रोड पे अपनी बीच वाली उंगली दिखाता कौन है? और ये यहाँ पे कर क्या रहा है? अब अपना जो Zhou zishu रहता है वो राजकुमार जैन को बोलता है, आप गुस्सा मत होइए भाई, मैं इसको जानता हूँ। जिन बोलता है, तुम ऐसे पागल लड़की को जानते हो? Zhou zishu बोलता है, हाँ मैं जानता हूँ, एक काम कीजिएगा ना भाई, आप ना थोड़ी देर बाद में आएगा या फिर हम कल मिलेंगे, आज मुझे इससे बात करना है। ये सुन के ना राजकुमार जैन थोड़े से अपसेट हो जाते हैं और कहते हैं, ये इतना स्पेशल है क्या जो तुम मुझे भगा रहे हो? जाओसू बोलता है, आप दोनों ही मेरे लिए स्पेशल हो, बट आप मेरे से कल मिलिएगा। और राजकुमार जैन और कुछ नहीं कहते हैं, ठीक है कहते हैं और ऑफिस से चले जाते हैं। और अब हम भी जाते हैं। I hope आपको ये पार्ट अच्छा लगा।
कहानी स्टार्ट होती है अब।
अपने wen kiexng से जो Zhou zishu की डेस्क के ऊपर बैठा हुआ था, चेयर पे भी नहीं, सीधा डेस्क पे बैठा हुआ था और अपने पाँव हिला रहा था।
अब
अपना Zhou zishu बहुत खुश था क्योंकि wen kiexng ने उसे फूल और चॉकलेट दिए थे, तो वो ना बड़े प्यार से देख रहा था और कह रहा था, हाय wen kiexng कितना प्यारा है। बट Zhou zishu ना ये मन में कह रहा। Zhou zishu फिर wen kiexng से बोलता है, वैसे तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? wen kiexng बोलता है, वो मैंने कल तुम्हें मारा ना, इसलिए सॉरी बोलने आया था। Zhou zishu बोलता है, नहीं नहीं सॉरी बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें गलत फहमी हो गई होगी, मैं भी तो तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ था तो तुम्हारा ये लगना गलत नहीं था। wen kiexng स्माइल करता है और कहता है, हम्म ये तो बात है। wen kiexng फिर कहता है, वैसे तुम मुझे अपना बॉयफ्रेंड बनाना चाहते थे ना? अब जो Zhou zishu है ना, ये बात सुन के बहुत खुश हो जाता है और थोड़ा सा ब्लश करता है और कहता है, हम्म बनाना चाहता नहीं था, चाहता हूँ। अब ये सारी जो बात है ना wen kiexng और जाओ की, बाहर चुपचाप अपना हैनिंग सुन रहा होता है कान लगा के। हैनिंग स्माइल कर रहा होता है और मन में ही कह रहा होता है, लगता है जाओ सर की नैया पार होने वाली है। अब ना wen kiexng बोलता है, सॉरी यार बट मैं बॉयफ्रेंड नहीं बनना चाहता। ये बात सुन के अपना हैनिंग उदास हो जाता है बाहर और अपना Zhou zishu भी थोड़ा सा उदास हो जाता है। अपना wen kiexng बोलता है, देख मैं तेरा बॉयफ्रेंड नहीं बनना चाहता बट मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ। ये बात सुन के ना अपने Zhou zishu को लगता है कि wen kiexng सीधा हस्बैंड बनना चाहता है। अपना Zhou zishu स्माइल करता है और कहता है, हाँ मैं भी तुम्हें सीधा हस्बैंड ही बनाना चाहता हूँ, बॉयफ्रेंड से अच्छा। ये बात सुन के अपना wen kiexng तेज तेज हंसने लगता है और कहता है, क्या क्या बोला तूने, हस्बैंड? देख मैं तुझे बॉयफ्रेंड नहीं बना रहा तो हस्बैंड कैसे ही बनाऊंगा। देख मैंने तुझे पहले ही कह रखा था मुझे sugar daddy चाहिए, तो तू अगर मेरा sugar daddy बन सकता है देन मैं तेरे साथ रह सकता हूँ। अपना Zhou zishu ना बहुत उदास हो जाता है और वो कहता है, sugar daddy? अपना wen kiexng बोलता है, हाँ sugar daddy, देख मैं तुझसे कभी प्यार नहीं कर सकता बट मैं तेरे साथ ज़रूर रहूँगा और तू जो बोलेगा ना मैं वो करूँगा, जहाँ घूमना हो जैसे घूमना हो चल लेंगे, अगर तेरा बिस्तर गर्म करना हो ना तो भी मैं कर दूँगा, तेरी फिजिकल नीड मैं पूरी कर सकता हूँ, बट प्यार की उम्मीद मेरे से मत रखना। ये बाहर खड़े हुए हैनिंग की आंखों में आंसू आ जाता है और वो ना बहुत हर्ट फील कर रहा होता है Zhou zishu के लिए। अपना Zhou zishu भी ना बहुत अजीब सा हो गया होता है, जैसे कि उससे उसका सब कुछ छीन लिया हो, उसे एक अंधेरी खाई में फेंक दिया हो। अब सोचिए ना, जो पर्सन wen kiexng को बॉयफ्रेंड नहीं सीधा हस्बैंड बनाना चाहता था, उसको sugar daddy के लिस्ट में डाल दिया और ये बोल के कि मैं तेरे से प्यार कभी नहीं कर सकता। अपनी Zhou zishu की हालत ख़राब हो गई होती है। वो रोना चाहता था बट वो रो नहीं रहा था और wen kiexng की तरफ देख ही नहीं रहा था। Zhou zishu फिर बोलता है, मतलब ना wen kiexng फिर बोलता है, देख तू टाइम वेस्ट मत कर, जो है वो बोल दे। अगर तू उससे कंफर्टेबल नहीं है तो मैं तुझे ज़्यादा जिद नहीं करूँगा क्योंकि तेरी भी लाइफ है ना। अपना बाहर खड़ा हुआ हैनहिंग मन में ही बोल रहा होता है, प्लीज़ जाओ सर मना कर दो, sugar daddy के लिए मना कर दो। अब अपना wen kiexng ना बार बार पूछ रहा होता है बट Zhou zishu कोई जवाब नहीं दे रहा होता है, इसलिए wen kiexng desk से उतर जाता है और कहता है ठीक है, मतलब तुझे sugar daddy नहीं बनना है, देन मैं चलता हूँ। और ये कहते ही wen kiexng जाने वाला रहता है तो kiexng का हाथ पकड़ लेता है पीछे से और कहता है मैं sugar daddy बनने के लिए तैयार हूँ।
और
ये बात सुन के wen kiexng के चेहरे पे स्माइल आ जाती है बट अपना बाहर खड़ा हुआ हैनहिंग वो तो काफ़ी गुस्सा और उदास हो जाता है। हैनहिंग थोड़ा सा उदास था पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा भी था। हैनहिंग मन में ही बोलता है मुझे पता था आप हाँ कह दोगे क्योंकि आप इसके प्यार में इतने पागल जो हो।
अपना
wen kiexng स्माइल करता है, Zhou zishu के पास जाता है और उसकी आंखों में देखने लगता है और कहता है पक्का sugar daddy बन रहा है ना तू मेरा। अब Zhou zishu अपने जो सारे इमोशन थे ना वो छुपा लेता है और एक स्माइल करता है और हाँ में सर हिलाता है। wen kiexng बोलता है तो ठीक है बट तुझे पता है ना sugar daddy बनना है तो तुझे क्या करना पड़ेगा। अपना Zhou zishu नाम से हिलाता है फिर कहता है पता तो नहीं है बट तुम मुझे बता ही दोगे ना। wen kiexng स्माइल करता है, Zhou zishu की गाल पे ना ऐसे थप्पी मारता है और कहता है हम्म काफ़ी समझदार है तू। अब wen kiexng बोलता है चल अब हाथ तो छोड़ दे मेरा। Zhou zishu ने ना अभी भी हाथ पकड़ा हुआ था। Zhou zishu हाथ छोड़ता और कहता है सॉरी। wen kiexng कहता है अरे नहीं नहीं सॉरी की कोई बात नहीं है, अब तो तू मेरा sugar daddy है ना, तो तू मुझे छू ही सकता है। wen kiexng बोलता है देख sugar daddy ना बहुत खर्चा करते हैं तो तुझे मेरे पे खर्चा करना पड़ेगा अनलिमिटेड। अपना Zhou zishu बोलता है हम्म ठीक है मैं रेडी हूँ। Zhou zishu ना अपने जेब से एक कार्ड निकाल देता है, क्रेडिट कार्ड, और बोलता है ये कार्ड तुम रख लो और मैं इसका पिन बता देता हूँ, जितना पैसा यूज़ करना चाहे तुम कर सकते हो। wen kiexng कार्ड को देखता है, फिर Zhou zishu की तरफ देखता है और हंसने लगता है और कहता है अरे तू तो बड़ा पागल है, पूरे पैसे ही मुझे दे रहा है। अपना ना Zhou zishu अब ऐसे कंफ्यूज सा था और कह रहा था पागल मैं? wen kiexng कहता है बहुत बड़ा पागल है, चल ये अपना क्रेडिट कार्ड अंदर रख और अपने फ़ोन का नंबर दे बात करने के लिए।
तो ज़ाओ कहता है हम्म
ठीक है, फिर जाओ ना अपना कार्ड दे देता है wen kiexng को। wen kiexng कहता है इस कार्ड का मैं क्या करूँगा, मुझे तेरे पर्सनल नंबर चाहिए, कोई बिजनेस कार्ड नहीं। अपना जाओसू बोलता है ये मेरा पर्सनल नंबर ही है। wen kiexng कहता है ओह तो ठीक है। wen kiexng उस कार्ड को देखता है ना तो वो कार्ड बहुत प्यारी डिज़ाइन बनी हुई थी। wen kiexng कहता है अमीर लोगों के अमीर चोचले, मैं तो ऐसे ही नंबर किसी को दे दूँ, कार्ड की क्या ही ज़रूरत थी। अब wen kiexng ना उस कार्ड को अपने जेब में रख लेता है और जाओसू से कहता है देख मुझे ना मेरे मैसेज का रिप्लाई टाइम पे चाहिए क्योंकि मुझे गुस्सा बहुत जल्दी आता है। अपना जाओसू बोलता है ठीक है मैं टाइम पे दे दूंगा। wen kiexng बोलता है मेरे गुस्से को संभालना पड़ेगा तुझे, मैं गाली भी दे देता हूँ गुस्से में। जाओसू बोलता है कोई बात नहीं, मैं गाली सुन लूँगा और तुम्हारे गुस्से को भी हैंडल कर लूँगा। और ना wen kiexng के चेहरे पे ना एक अजीब सी स्माइल थी, वो कहता है हम्म, काफ़ी अच्छे। अब wen kiexng है ना अचानक से Zhou zishu के लिप के पास जाता है और उसे किस करने लगता है। अपने Zhou zishu ने कभी किसी को किस नहीं किया था और wen kiexng उसका प्यार था और उसने अचानक से उसे किस कर लिया। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, वो बहुत कंफ्यूज हो गया था, बहुत ज़्यादा शौक, और उसकी आंखें खुली की खुली, वो तो कुछ रिएक्ट ही नहीं कर पाता और अपना wen kiexng किस कर भी लेता है। wen kiexng अपने लिप को रफ करता है और कहता है हम्म टेस्ट काफ़ी अच्छा है तेरा, ठीक है कल मिलते हैं और मेरे मैसेज का जवाब देना मत भूलना। और ये कहते ही wen kiexng वहाँ से चला जाता है। wen kiexng जैसे ही ऑफिस से बाहर निकलता है ना अपना हैन ही छुप जाता है।
अपना
Zhou zishu अभी भी शौक रहता है कि ये अचानक से हो क्या गया। अपना Zhou zishu अपने लिप्स को छूता और कहता है एकदम स्ट्रॉबेरी जैसा टेस्ट था।
अब अपना हैनहिंग अंदर आता है, Zhou zishu पे गुस्सा होता है और कहता है सर जाओ, आपने एक sugar daddy बनने के लिए हाँ कह दिया। Zhou zishu थोड़ा सा उदास हो जाता है ये बात सुन के, बट वो अपने इमोशन छुपा लेता है, स्माइल करता है और कहता है हम्म, sugar daddy बनने में खराबी ही क्या है, तुमने ही कहा था ना कि sugar daddy खराब नहीं होते, तो मैं बन गया sugar daddy. हैनहिंग कहता है सर उसने पता है क्या कहा है आपसे कि वो कभी आपसे प्यार नहीं कर सकता, वो आपकी फिजिकल नीड पूरी करेगा बट प्यार नहीं करेगा और आपको उससे पैसे देने हैं। कैसे रिश्ते में हो आप दोनों, कुछ समझ में आ रहा है आपको? आप उसके जो हस्बैंड बनना चाहते थे वही सीधा sugar daddy, वही ऐसा जो प्यार ही ना करे। अपना Zhou zishu अपने चेयर पे बैठ जाता है और कहता है मुझे कोई टेंशन नहीं है इससे, मैं खुश हूँ, wen kiexng मेरे साथ तो है ना। हैनहिंग कहता है कब तक वो आपको छोड़ के कहीं और चला गया तो, क्योंकि उसने पहले ही कह रखा है कि वो आपसे प्यार करेगा ही नहीं। Zhou zishu कहता है कहने से क्या होता है, शायद वो धीरे धीरे मेरे से प्यार करने लग जाए। हैनिंग कहता है फिल्म समझ रखा है क्या जो वो प्यार करने लग जाएगा आपसे, आपको आपका प्यार मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है सर। अपना Zhou zishu कहता है ऐसा ही होता है, मुझे पूरा यकीन है wen kiexng मेरे से प्यार करने लग जाएगा और वो खुद चल के मुझे कहेगा कि Zhou zishu मुझे अपना हस्बैंड बना लो। हैनिंग गुस्से में था और कहता है पता नहीं आप किस फेरी टेल में जी रहे हो, अब पता है मैं कल बिजनेस हैंडल करने भी नहीं जा पाऊंगा, मुझे आपकी ही टेंशन होती रहेगी। अपना Zhou zishu बोलता है हैनिंग मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं खुद को हैंडल कर सकता हूँ। हैनिंग कहता है हाँ वो तो आज देख ही लिया कि आप कितने समझदार हो। जाओ कहता है अ हैनिंग बस करो ना आप, हम आज आज ही तो साथ में हैं, फिर तुम एक वीक बाद मिलोगे मुझे। हैनिंग गुस्से में बोलता है बिल्कुल नहीं, मैं नहीं मिलने वाला, मैं वहीं के ऑफिस में काम करने लग जाऊंगा, बट मैं आपके पास नहीं आऊँगा, आपने अपनी ज़िंदगी ख़राब कर दी। जाओसू बोलता है ऐसा मत करो यार, तुम बचपन से मेरे साथ में हो, अब अचानक से मुझे छोड़ के चले जाओगे। हैनिंग ना अभी बहुत गुस्से में रहता है और Zhou zishu हैनिंग को मनाने की कोशिश कर रहा होता है।
हैनिंग
कहता है मैं समझ सकता हूँ सर, कितना दर्द होता है एक तरफा प्यार में। जाओसू बोलता है नहीं हैनिंग, एक तरफा प्यार की ताकत ही अलग होती है, क्योंकि उसमें सिर्फ हमारा हक रहता है, सिर्फ हमारा। हैनिंग बोलता है शाहरुख खान की मूवी देखना ना बंद कर दीजिए। Zhou zishu बोलता है ये नहीं हो सकता, शाहरुख खान मेरा फेवरेट है रोमांस में, आए कितना क्यूट है ना वो। अपना हैनिंग कहता है हाँ आपका कुछ नहीं हो सकता, बट सर जाओ, मैं पहले ही कह रहा हूँ wen kiexng ने आपका दिल तोड़ा ना तो मैं उसका मुंह तोड़ दूंगा। और आप जानते हैं कि अगर ये बात ये भाई को पता चला वो तो wen kiexng का गला ही दबा देगा अगर उसने आपका दिल तोड़ा तो। जाओसू बोलता है ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम ना मोटिवेट करने की जगह डीमोटिवेट करते रहते हो। हैनिंग कहता है हम्म वो तो मुझे पता चल ही रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ। जाओसू कहता है अब शांत हो जा, इतना मत सोच और खाना खा ले, तो सुबह खाना नहीं खाया था। हैनिंग बोलता है जो मुझे सुनने को मिला है ना उससे मेरा पेट भर गया है, खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। Zhou zishu हैनिंग का कान खींचता और कहता है भूल मत, मैं तेरे से बड़ा हूँ, इसलिए चुपचाप खाना खा। हैनिंग कहता है हाँ खा रहा हूँ खा रहा हूँ, कान छोड़ो। जाओ कहता है हम्म गुड बॉय।
अब हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे wen kiexng अपने कमरे में बैठा हुआ था, रोजाना की तरह cigarette पी रहा था और उसने ना Zhou zishu का नंबर सेव कर लिया होता है और Zhou zishu को मैसेज करता है हाय कैसे हो। अब वहाँ से Zhou zishu हाथों हाथ उस मैसेज को सीन कर लेता है और कहता है मैं ठीक हूँ, तुम घर पे पहुँच गए। अपना wen kiexng कहता है तुम फ़ोन पे ही चिपके हुए थे क्या। Zhou zishu लिखता है हाँ तुमने कहा था ना कि तुम मैसेज करोगे, चाहता था कि मैं लेट मैसेज करके तुम्हें गुस्सा दिलाऊं।
अभी अपना wen kiexng ना एक स्माइल कर रहा होता है और वो मैसेज में लिखता है हम्म, मैं घर आराम से पहुंच गया हूँ।
अपना Zhou zishu बोलता है तुमने खाना खाया। अपना wen kiexng बोलता है अरे यार ये तमाशा मत करना कि मेरे बापू ने खाना खाया कि नहीं।
अपना Zhou zishu बोलता है नहीं मैं ऐसे हरकत नहीं करता, मुझे खुद पसंद नहीं वो तोतले आवाज़ में बात करना, बट मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुमने डिनर किया।
wen kiexng बोलता है
हम्म मैंने डिनर किया है। wen kiexng ना जाओ से रिटर्न में नहीं पूछता है कि उसने डिनर किया है कि नहीं, इसलिए Zhou zishu खुद ही लिख देता है कि मैंने भी डिनर कर लिया है।
और हाँ गाइस आगे ना थोड़ी डबल मीनिंग बातें हैं, देन एडजस्ट कर लेना।
अब वैन और जाओ ना थोड़ा बहुत कर कर के बहुत बातें कर लेते हैं।
अब wen kiexng के चेहरे पे ना एक ईवल सी स्माइल रहती है। वो अपने लोअर लिप को अपने दांत से बाइट करता है और Zhou zishu को मैसेज करता है, सेंड मी your बनाना। अब wen kiexng ने ये बोला है ना, ये डबल मीनिंग बात है, काफ़ी लोगों को समझ में आ गया होगा और किसी को नहीं आया ना तो आप बहुत भोले हो यार, स्किप कर दो ये सब। अब इस मैसेज को देख के अपना Zhou zishu हैरान रहता है क्योंकि अपने Zhou zishu को भी समझ में नहीं आया होता है इसका मतलब क्या था सेंड मी और बनाना। अब Zhou zishu ना काफ़ी ज़्यादा देर तक सोचता रहता है और कहता है सेंड मी और बनाना, मेरा बनाना या wen कहना क्या चाहता है।
अब
ज़ाओ सोचता है ना कि wen kiexng उससे केले मांग रहा है खाने के लिए।
अपना
Zhou zishu बोलता है wen से मैसेज में तुम्हारे घर का एड्रेस दे देना ना।
wen
कहता है एड्रेस बट क्यों? ज़ाओ बोलता है दो ना यार।
अब
wen kiexng है ना अपने घर का एड्रेस दे देता है। अपना Zhou zishu बोलता है एक मिनट में बनाना सेंड हो रहा है।
अब
wen kiexng अजीब सा हंसता और कहता है अरे यार मैं तो उसे शरीफ समझता था, ये तो बड़ा फास्ट फॉरवर्ड है, एक बार में ही देने के लिए तैयार हो गया।
अब ना
काफ़ी देर हो जाती है, एक मिनट से ज़्यादा दस मिनट तक हो गए होते हैं, बट अपने ज़ाओ अपने wen kiexng के पास कोई पिक नहीं आई होती है। वो काफ़ी ना ऐसे कंफ्यूज सा हो गया था कि एक मिनट बोल के इतने देर हो गए।
अब
अचानक से ना wen kiexng की घर की डोर बेल बजती है। wen kiexng जब डोर खोलता है तो देखता है कि एक छोटी सी टेम्पो होती है ना, भर के Zhou zishu ने उससे केले भिजवा दिए होते हैं। केले को देख के wen kiexng अपने सर पे हाथ रखता है, तेज तेज हंसने लगता है और कहता है सच्ची में वो भोला भंडारी ही है।
wen
kiexng उन केले को देख रहा होता है और हंस रहा होता है और कह रहा होता है केले <laughs> केले ठीक है केले।
अब wen kiexng के फ़ोन में एक नोटिफिकेशन बजता है। wen kiexng अपने फ़ोन को देखता है तो ज़ाओ ने मैसेज किया था। wen जब ज़ाओ का मैसेज चेक करता है तो उसमें ज़ाओ ने लिखा था तुम्हारे पास केले आ गए।
अब अपना wen kiexng लिखता है हम्म बहुत सारे आ गए, थैंक यू सो मच।
अपना ज़ाओ बोलता है अरे थैंक यू की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारा sugar daddy हूँ ना, तुमने जैसे कहा था इतना तो मैं कर ही सकता हूँ तुम्हारे लिए।
wen kiexng कहता है हम्म ठीक है बाद में बात करता हूँ। ज़ाओ कहता है ओके बाय बाय।
अब wen kiexng
अपना फ़ोन रखता है, उन सब केले को किचन में रखता है, एक बोल लेता है, उसमें केले एकदम मैश कर देता है और उसमें दूध डाल देता है और उसे खाने लगता है स्माइल करते करते। और थोड़ी देर बाद ना अपने फई और लवलेस घर आ जाते हैं कॉलेज अटेंड करके।
के
फई और लवलेस उन केलों को देख के बोलते हैं इतने सारे केले, कौन सा बंदर यहाँ पे आया है। अब ना जो wen kiexng रहता है ना अभी भी वो खा ही रहा होता है और उसने ना पूरे दस केले ख़त्म कर दिए। लवलेस कहता है फई से ये देखो बंदर केले और दूध खा रहा है। फई ना wen के चेहरे पे स्माइल देखता है तो कहता है वाह wen kiexng आज तो इतना स्माइल क्यों कर रहा है। wen कहता है आ, कुछ नहीं, वैसे Zhou zishu मेरा sugar daddy बन गया है। ये बात सुन के फई और लवलेस दोनों शौक और वो कहते हैं इतने जल्दी बन गया और तूने उससे बताया कि तू प्यार नहीं कर सकता। wen kiexng बोला हाँ मैंने बता दिया। फई बोलता है फिर भी वो रहने के लिए तैयार हो गया तेरे साथ। wen kiexng बोलता है हम्म, लवलेस बोलता है पक्का wen kiexng के साथ कुछ गलत करने के लिए ही रुका होगा, नहीं तो ऐसा कौन रह सकता। अपना लवलेस बोलता है wen kiexng से, वो तुझसे प्यार नहीं करता, वो तेरे ना जिस्म के लिए तेरे साथ है। अपना wen kiexng बोलता है तो मैं उससे कौन सा प्यार करता हूँ, मैं भी तो उसके पैसे के लिए उसके साथ हूँ ना, हम दोनों एक जैसे ही हैं, इसलिए हम दोनों एक दूसरे के साथ परफेक्ट रहेंगे और मेरे बॉयफ्रेंड को चलाने के लिए वो एकदम परफेक्ट है। अब फई उन केलों को देख के बोलता है ये तेरे sugar daddy ने भिजवाए हैं क्या, मतलब ये Zhou zishu ने भिजवाए हैं। wen kiexng बोलता है हम्म, मैंने उससे उसके केले की फ़ोटो मांगी तो उसने केले ही भेज दिए। अपना फई बोलता है हाँ तो इतना फास्ट फॉरवर्ड है। अपना wen kiexng बोलता है हम्म, मैं तो हूँ बट वो नहीं है, वो तो कुछ ज़्यादा ही शरीफ निकला यार। वही बोलता है अगर शरीफ है तो तेरे साथ तो नहीं टिक पाएगा। wen kiexng बोलता है तो मैं उसे बदतमीज बना दूंगा, हाय मेरे साथ कोई रहे और वो अपने शरीफी का चोला बन पहन के रह सके, ये तो हो नहीं सकता। फई कहता है हम्म। अब फई है ना वो केले में से एक केला लेता है और खाने लगता है और लवलेस भी वो केले खाने लगते हैं। फई और लवलेस भी पूरे दस केले ख़त्म कर दिए होते हैं, बट Zhou zishu ने इतने केले भिजवाए थे कि वो ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। एक और केला लेने जाता है ना तब wen kiexng फई का हाथ रोक लेता है और कहता है अब तुम दोनों में से कोई केले नहीं खा सकता। लवलेस बोलता है यार कितना मतलबी है, तो इतने सारे केले केले खा जाएगा क्या। wen kiexng बोलता है मैं भी नहीं खाने वाला। तो फई बोलता है तो इतने सारे केले का करेगा क्या। wen kiexng बोलता है तुम देखते जाओ। अब कट टू story गाइस, हमें दिखाया जाता है कि wen kiexng ना वो सारे केले बेच दिया होता है और उस पैसे से बियर ला के पी रहा होता है, मतलब उस पैसे की बियर अब वो तीनों पी रहे होते हैं।
लवलेस
कहता है हम्म ये सही किया, केले से अच्छा बियर पीना लगता है मुझे। वैन कहता है हूँ ना मैं समझदार। फई कहता है बहुत ज़्यादा। अब हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे ना अपना wen kiexng नहाने गया होता है और वो नहाते नहाते कुछ सोचता है, फिर एक ईवल सी स्माइल करता है और अपना फ़ोन लेके आता है बाथरूम में और अपना जो शर्टलेस फ़ोटो होता है ना वो क्लिक करके Zhou zishu को भेज देता है।
और
अभी हमें Zhou zishu को दिखाया जाता है जो खाना खा रहा होता है और अपना जो हानिंग है ना उसके सामने बैठ के खाना खा रहा होता है। अभी अपने Zhou zishu के फ़ोन में नोटिफिकेशन बजता है ना तो अपना फ़ोन चेक करता है तो देखता है कि wen kiexng ने कोई फ़ोटो भेजा है, ऊपर शो नहीं होता ना फ़ोटो कौन सा है, इसलिए अपना Zhou zishu फ़ोन लेता है और अपना व्हाट्सएप खोलता है जिसमें अपने wen kiexng ने फ़ोटो भेजा होता है। अपना जो Zhou zishu रहता है ना उसने wen kiexng का नाम my life set करके रखा था। अब वो फ़ोटो ना डाउनलोड नहीं हो रहा था, नेटवर्क स्लो था इसलिए स्लो स्लो चल रहा था। अभी अपना Zhou zishu पीने के लिए पानी लेता है और पी ही रहा होता है तभी वो फ़ोटो खुल जाता है और Zhou zishu के सामने wen kiexng की शर्टलेस फ़ोटो आ जाती है। और ये देख के Zhou zishu ने जितना भी पानी पिया होता है ना वो सारा हैनहिंग के मुंह पे फेंक देता है।
है।
Zhou zishu खांसने लग जाता है। हैनहिंग कहता है सर छाओ मैं नहा चुका था तो आपने मुझे फिर से क्यों नहलाया। अभी अपना जाओसू कुछ कह नहीं पाता है और बस सॉरी सॉरी ही कह रहा होता है। हैनिंग कहता है कोई बात नहीं, अपने कपड़े साफ करके आता हूँ। जाओसू कहता है सॉरी यार। हैनिंग कहता है कोई बात नहीं सर। और ये कहते ही हैनिंग अपने कपड़े साफ करने चला जाता है। अब अपना जो wen kiexng रहता है ना, वो अपने ना हाथ पे बाइट कर रहा होता है और वैन अपने जाओ को मैसेज करता है, यार मैं मोटा हो गया हूँ ना, मुझे डाइटिंग जाना चाहिए ना।
जाओ
को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है वो क्या बोले, बट ये मैसेज देख के वो बोलता है नहीं तुम्हारी हेल्थ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मोटा तो मैं हो गया हूँ, जिम तो मुझे चाहिए।
अब
wen kiexng इस बात का फ़ायदा उठाते हुए कहता है अच्छा तो तुम मुझे अपनी शर्टलेस फ़ोटो भेजो, मैं देखता हूँ कि तुम मोटे हुए हो कि नहीं।
ये बात
सुन के Zhou zishu को अजीब सा हो जाता है और वो कहता है नहीं नहीं मैं शर्टलेस फ़ोटो नहीं भेज सकता। अपना wen kiexng लिखता है अरे जाना आप इतना शर्मा क्यों रहे हो, मैं तो आपका sugar daddy हूँ ना, मतलब आप मेरे sugar daddy हो ना, हम में क्या पर्दा। जाओसू लिखता है लाओ वैन मुझे पसंद नहीं है तो मैं भेज नहीं सकता, मुझे फ़ोटो भेजना अच्छा नहीं लगता, मैं तुम्हें कभी जिम में अपनी बॉडी दिखा दूंगा बट पर्सनली फ़ोटो नहीं भेज सकता, माफ़ करना लाओ। और अभी जो जाओसू रहता है ना, उसने वॉइस मैसेज भेजा होता है।
और
अब wen kiexng बोलता है हम्म, वॉइस मैसेज। अब wen kiexng जब उस वॉइस मैसेज को पढ़ता है ना, मतलब सुनता है ना, तो उसे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वैन अपने Zhou zishu ने ना wen kiexng को बहुत ही प्यार से लाओ वैन बोला होता है और बहुत ही प्यार से कहा होता है। वैन के दिल में अजीब सा आने लगता है, इसलिए wen kiexng लिखता है हम्म, ठीक है हम कल मिल सकते हैं क्या कहीं बाहर जाने के लिए। जाओसू कहता है क्यों नहीं, कल शाम के पाँच बजे हम कहीं चलेंगे डिनर के लिए और शॉपिंग के लिए, ठीक है। wen kiexng लिखता है ठीक है आ, मैं बाद में बात करता हूँ, और बाय करके wen kiexng अपना फ़ोन बंद कर देता है। बट wen kiexng के दिल में ना अभी भी अजीब सा हो रहा होता है लाओ वैन सुन के।
अब मैं जाओसू को दिखाया जाता है जो wen kiexng का ना शर्टलेस फ़ोटो को देख रहा होता है, मतलब वो देखना भी चाहता है बट वो देख भी नहीं पा रहा होता है। इसलिए Zhou zishu फटाफट wen kiexng का वो शर्टलेस फ़ोटो डिलीट कर देता है और कहता है नहीं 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 नहीं, wen kiexng को ऐसे नज़रों से देखना बहुत गलत बात है, और ऐसा मत कर Zhou zishu, ऐसा मत कर।
और ये कहते ही वो वापस से खाना खाने लग जाता है। और अभी मैं भी खाना खा लेती हूँ यार, पेट में गुड़गुड़ हो रहा है, तो मैं तो खाना खाने जा रही हूँ, आप सब भी खाना खा लेना और हम मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा ना तो लाइक कर दीजिएगा। इस कहानी के बारे में और जानना चाहते हैं तो इस कहानी के साथ बने रहें और कहानी के साथ बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ये फिर जब भी आए तो सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास।